Hello students, good evening to all of you. सभी लोगों का eureka के Online platform पर स्वागत है। मैं सुदीप कुमार श्रीवास्तव, आपका बायोलॉजी का फैकल्टी। स्टूडेंट्स, लगातार हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लेकर के आपके साथ चल रहे हैं और उसी क्रम में आज हम लोग Animal Kingdom के आज तीसरा हमारा ये टेस्ट है और जीव विज्ञान में dsssb tgt science को लेकर के। तो जितने भी विद्यार्थी क्लास में जुड़े हुए हैं लगातार वो इसको लाइक भी करते रहें, शेयर भी करते रहें और एनर्जी के साथ चीज़ों को पढ़ते रहें। जितना ज़्यादा आप एनर्जी लेकर के पढ़ेंगे उतना ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन हम लेकर के आएंगे और उतना ज़्यादा आपको यहाँ पर क्या होगा, बेहतरीन रिजल्ट भी मिलेगा। तो सभी लोग जुड़ा करो क्लास में, अच्छे से पढ़ाई किया करो, कोई डाउट हो तो हमसे पूछा करो, है ना, कोई दिक्कत वाली बात ऐसी है नहीं। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज का ये सेशन और पहला क्वेश्चन आपके सामने हम लेकर के उपस्थित होते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, excretion in flat worm is by, यानी कि जो फ्लैट वर्म होते हैं, चपटे कृमि जो होते हैं, यानी कि जो आपके प्लेटीहेलमिन्थीस के एनिमल होते हैं, उनमें उत्सर्जन किससे होता है, उनमें उत्सर्जन किससे होता है, जी आपको बताना है। Excretion in flat worm is by, flat worm में उत्सर्जन किससे होता है? श्वेता विक्रांत जी ने वन का सी दिया है, बहुत बढ़िया। चपटे कृमि में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है, तो क्या बताएंगे आप लोग? फ्लेम सेल के द्वारा होता है। मैल्पीघियन ट्यूब, ट्यूब किसमें होगा? मैल्पीघियन ट्यूब से किसमें होता है बेटा, बताइएगा। मैल्पीघियन ट्यूब में किससे होता, किसमें होता है? तो ये आर्थ्रोपोडा में होता है। किसमें होता है? आर्थ्रोपोडा में होता है। ये किसमें होता है? आर्थ्रोपोडा में होता है। और नेफ्रिडिया किसमें होता है? एनिलिडा में होता है, अभी आपने पढ़ा होगा। और नेफ्रॉन्स किसमें होते हैं? नेफ्रॉन्स तो ये, अ, मैमल्स में होते हैं, मैमल्स में होते हैं। और भी अदर जो कॉर्डेट्स में कह सकते हैं। तो बचा क्या आपका? Flame cells. फ्लेम सेल्स जो होती हैं, फ्लेम सेल्स जो होती हैं वो कुछ इस तरह की सेल्स होती हैं जिसके द्वारा क्या करते हैं ये आपके फ्लैट वर्म उत्सर्जन करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? फ्लेम सेल्स हो जाती है। बहुत बढ़िया, श्वेता जी ने आंसर दिया है, फ्लैट वर्म हो जाएगा। इसको आपको याद रखना है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of these tissues is found only in Platyhelminthes? Platyhelminthes में इनमें से कौन सी एक विशेष प्रकार की टिश्यू पाई जाती है? अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो इसका आंसर आप दे पाओगे। प्लेटीहेलमिन्थीज में कौन सी स्पेशल टिश्यू पाई जाती है? Interstitial cells, parenchyma cells, mesoglea या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से आंसर दीजिएगा। प्लेटीहेलमिन्थीज में इनमें से कौन सी विशेष प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं?
जल्दी से आंसर दीजिए। प्लेटीहेलमिन्थीज में इनमें से कौन सी विशेष प्रकार की टिश्यूज पाई जाती हैं या आपको नाम बताइएगा इसमें। इंटरस्टिशियल सेल्स, पैरेन्काइमा, श्वेता विक्रांत जी का आंसर बहुत बढ़िया आ गया, पैरेन्काइमा। अगर आपने पैरेन्काइमा कहा है तो आपने समझ के लगाया है। आपको पता होगा कि इनकी जो बॉडी होती है, जो इसकी गट होती है, गट और बॉडी वॉल, गट और बॉडी वॉल के बीच में यहां पर क्या होते हैं, मीजेनकाइमा लेयर भरी होती है, मीजेनकाइमा, मीजेनकाइमा लेयर भरी होती है। और आपको पता है कि ये जो मीजेनकाइमा है ये दो प्रकार के टिश्यू से मिलकर बनी होती है, एक मीजोडर्म और एक पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा तो पैरेन्काइमा जो होती है वो बॉडी वॉल और गट के बीच का जो गैप है उसको भरी भरती है, तो ये पैरेन्काइमा यहां पे पाई जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा जो होती है वो प्लेटीहेलमिन्थीज की कैरेक्टरिस्टिक्स टिश्यूज होती है, इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम लोग करते हैं। प्लेटीहेलमिन्थीज आर, प्लेटीहेलमिन्थीज कैसी होती हैं? Triploblastic, triploblastic acoelomate, coelomate, triploblastic acoelomate with unsegmented, triploblastic acoelomate with segmented. जल्दी से आंसर दीजिएगा। प्लेटीहेलमिन्थीज के एनिमल्स कैसे होते हैं? जल्दी से आंसर दीजिएगा। प्लेटीहेलमिन्थीज के एनिमल्स कैसे होते हैं? Triploblastic, triploblastic acoelomate, triploblastic acoelomate with unsegmented, triploblastic acoelomate with segmented. तो आपको पता है कि प्लेटीहेलमिन्थीज कैसा होता है? ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। कैसा होता है? ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। इसका आंसर आपको पता है। और कैसा होता है? एसिलोमेट होता है। एसिलोमेट होता है यानी कि इसमें सीलोम की कोई चर्चा ही नहीं होती है। और इसकी जो बॉडी होती है, इसकी जो बॉडी क्या होगी, तो ये क्या कैसी होती है? ब्लाइंड सैक होती है। इसमें माउथ होता है, इसमें एनस नहीं होता है, यानी कि ये सेगमेंटेड नहीं होती है। तो कैसा हो जाएगा? अनसेगमेंटेड बॉडी हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या हो गया? तीसरा हो गया, ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट और अनसेगमेंटेड होता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट और कैसा होगा? अनसेगमेंटेड होता है।
इसको आपको याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, syncytial epidermis is found in, syncytial epidermis is found in Ascaris, Metaphyrin, housefly, Periplaneta. Syncytial epidermis किसमें पाई जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंसाइटियल एपिडर्मिस किसमें पाई जाती है? दीपा गौर जी ने आंसर दिया है सी, ये सी। श्वेता जी ने फोर का ए दिया है, बहुत बढ़िया। सिंसाइटियल एपिडर्मिस, सिंसाइटियल एपिडर्मिस आपने पढ़ा होगा, दीपा गौर ने डी दे दिया है, पेरीप्लेनेटा। वो तो बेटा कॉक, कॉकरोच हो जाता है पेरीप्लेनेटा। सिंसाइटियल जो आपकी एपिडर्मिस होती है वो एस्कैरिस यानी कि एनिलिडा का कैरेक्टरिस्टिक्स है। एनिलिडा की जो क्यूटिकल होती है, क्यूटिकल के ऊपर एक लेयर होती है जिसको सिंसाइटियल एपिडर्मिस कहा जाता है। तो syncytial epidermis is the characteristics of Ascaris यानी कि एनिलिडा की। एनिलिडा की कैरेक्टरिस्टिक होती है सिंसाइटियल एपिडर्मिस होती है, इसको ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसकी जो, जो बॉडी वॉल होती है, बॉडी सरफेस जो होती है, बॉडी सरफेस जो, जो क्यूटिकल होती है, क्यूटिकल के ऊपर एक लेयर होती है जिसको सिंसाइटियल एपिडर्मिस से ये बनी होती है, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, this is the basis on which female Ascaris can be identified. इनमें से कौन सा ऐसा आधार है जिसके, जिसके द्वारा हम फीमेल एस्कैरिस को पहचान सकते हैं? तो मैंने कहा था कि मेल और फीमेल यानी कि जो इसमें सेक्स ऑर्गन्स होते हैं उसमें सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म होती है। एनिलिडा में क्या होता है? सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म होता है, यानी कि मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं और उनकी बाकायदा आप पहचान भी कर सकते हैं देख करके कि कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है। तो फीमेल को पहचानने का आधार क्या है? Two spicules found at posterior end, presence of postanal and perianal papillae, straight posterior end, common cloacal aperture. Shweta Vikrant ji ने फाइव का ए कहा है, थोड़ा सा आपने गलत कर दिया, बहुत आसान क्वेश्चन ये था, डायग्राम में ही आपको दिख जाता है, एनसीईआरटी में देखेंगे तब भी आपको दिख जाएगा ये। थोड़ा और दिमाग लगा के आंसर दीजिए इसका।
Two spicules found at the posterior end, ये ऑप्शन इसका नहीं है। थोड़ा सा आंसर और श्वेता जी बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। पांच लोग देख रहे हैं, एक लोग लाइक और कर दें, बहुत बहुत बढ़िया, thank you. मैंने कहा आपने लाइक कर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। थोड़ा शेयर भी कर देंगे, छह लोग देख रहे हैं, लाइक कर दें छह लोग, एक लोग और लाइक कर दें। सी, बहुत बढ़िया। देखा, तो यही होता है कि मैंने आपको इंड्यूस किया, आपका दिमाग वहां पे क्लिक कर गया। आपने देखा होगा कि जो एस्कैरिस जो मेल होता है, मेल में क्या होता है, इंड में जाकर के ये थोड़ा सा क्या हो जाता है, बेंड हो जाता है ऐसे। फीमेल में क्या होता है कि ये इससे लंबी भी होती है और ये बेंड नहीं होती है, ये ये बेंड नहीं होती हैं, ये ऐसे होती है ये, तो ये मुड़ी नहीं होती हैं। तो स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड आप देखेंगे इसका जो पोस्टीरियर एंड होगा वो कैसा होता है, वो स्ट्रेट होता है, स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड होता है। और मेल में क्या होगा, ये थोड़ा सा क्या होगा, बेंड होगा, तो बेंड हो जाता है तो ये मेल हो गया, और ये स्ट्रेट है तो क्या हो गया, फीमेल हो गया। बहुत बढ़िया, thank you. तो this is the basis on which female Ascaris can be identified. तो स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड जो होता है उसके आधार पर इसको हम देखते हैं कि इसमें इस तरह के कैरेक्टर्स पाए जाते हैं। दीपेन वर्मा जी स्वागत है आपका। दीपेन वर्मा जी ने बी बताया है, presence of postanal and perianal papillae. ये बेटा जब हम पढ़ेंगे आर्थ्रोपोडा तो वहां पर आप चीजों को समझ पाएंगे, पोस्टेनल और प्रीएनल जो वहां की बात है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। Pseudocoelom is found in, pseudocoelom किसमें पाया जाता है? बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चों वाला। स्यूडोसीलोम किसमें पाया जाता है? निडेरिया, प्लेटीहेलमिन्थीस, निमेटोडा या एनिलिडा में? जल्दी से आंसर दीजिएगा। स्यूडोसीलोमेट किसमें पाए जाते हैं? स्यूडोसीलोम किसमें पाया जाता है? जल्दी से आंसर दीजिएगा। स्यूडोसीलोम। जयकारी देवी का अच्छा आया है, बी आया है, और गलत कर दिया। श्वेता विक्रांत जी ने आंसर सी दिया है। देखिए, Cnidaria acoelomate, Platyhelminthes acoelomate, Nematoda pseudocoelomate और एनिलिडा सीलोमेट। आपने पढ़ा होगा पोरीफेरा, सीलेंट्रेटा और प्लेटीहेलमिन्थीस, ये तीनों जो होते हैं ये कैसे होते हैं? ये होते हैं एसीलोमेट, एसीलोमेट होते हैं।
एस्के हेलमेंथीज या इसको हम लोग नीमेटोडा कहते हैं, ये कैसा होता है? ये स्यूडोसीलोमेट होता है। ये कैसा होता है? ये स्यूडोसीलोमेट होता है। और एनिलिडा से लेकर के जितने भी कॉर्डेटा हैं, एनिलिडा से लेकर के कॉर्डेटा तक के जितने भी एनिमल होंगे वो कैसे होते हैं? ये सब यूसीलोमेट होते हैं। यूसीलोमेट का मतलब हो जाता है ट्रू सीलोमेट, यानी कि सीलोमेट होते हैं। तो इनको आपको याद रखना है। तो सीलोम, सीलोम, स्यूडोसीलोमेट जो होगा ये किसका होगा? नीमेटोडा का एग्जाम्पल होता है। प्लेटी हेलमिन्थीज जो होता है वो एसीलोमेट होता है। इसको आपको याद रखना है। क्लियर? अब बात आती है यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन की, the coral reef is formed by. Coral reef हमको कहां से मिलता है? इकाइनोडर्मेटा से, सीलेंट्रेटा से, मोलस्का से या सेल से? जो कोरल रीफ होते हैं यानी कि जो, अ, कोरल्स जो होते हैं वो किससे हमको बनते हैं, कहां से बनते हैं, किससे बने होते हैं, किस प्रकार के एनिमल से बने होते हैं कोरल रीफ? तो कोरल रीफ जो होते हैं, आंसर दीजिएगा, coral reef is formed by Echinodermata, Coelenterata, Mollusca या सेल्स, किसके बने होते हैं? जल्दी से आंसर दीजिएगा। Coral reef is formed by, ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लगातार हर साल कहीं ना कहीं आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। Coral reefs is formed by, जल्दी से आंसर दीजिएगा। Coral reefs is formed by, जल्दी से आंसर दीजिए इसका। Coral reefs are formed by, तो कोरल रीफ्स जो होते हैं, कोरल जो होते हैं बेटा वो आपके बने होते हैं सीलेंट्रेटा के बने होते हैं। कोरल जो होते हैं किसके बने होते हैं? सीलेंट्रेटा के बने होते हैं। ध्यान रखिएगा, कोरल रीफ जो होते हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, सीलेंट्रेटा के बने होते हैं। ए, श्वेता विक्रांत जी ने सेवन का ए बोल दिया, बेटा गलत बोल दिया। को ये तो आपका स्टार फिश वगैरह हो गया, स्टार फिश हो गया, सी एनिमोन हो गया, सॉरी सी ऑर्चिन हो गया, ये इसमें आ जाएंगे। सिलेंट्रेटा क्या होता है? ये कोरल रीफ का फॉर्मेशन करता है। कोरल रीफ जो होता है वो सिलेंट्रेटा में पाया जाता है, एनिमल से बना होता है। इसको आपको ध्यान रखना है। Next question, which of the following is an insect? इनमें से कौन सा एक इंसेक्ट है? Which of the following is an insect? Spider mites, Daphnia और सिल्वर फिश। इनमें से कौन सा एक कीट है?
ये चांदी की मछली लिख दिया है यहाँ पर, इसको कहते हैं रजत मछली कहते हैं, रजत मछली। हिंदी में क्या कहेंगे? रजत मछली, रजत मछली कहते हैं इसको, रजत मछली। चांदी मछली की मछली नहीं कहते हैं, सिल्वर फिश यानी कि रजत मछली। बताइएगा क्या आंसर होगा इसका? इंसेक्ट कौन सा है? तो इंसेक्टा, अभी अब आर्थ्रोपोडा आप पढ़ेंगे आगे चल करके, तो इंसेक्टा जो होता है वो आर्थ्रोपोडा की एक क्लास होती है और इसमें थ्री पेयर लेग्स पाए जाते हैं, यानी कि छह पैर पाए जाते हैं। तो जिसमें थ्री पेयर लेग्स पाए जाते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं? इंसेक्ट कहते हैं। स्पाइडर की बात करेंगे तो इसमें फोर पेयर पाए जाते हैं। माइट्स में भी क्या होते हैं? फोर पेयर्स पाए जाते हैं। डैफनिया अलग चीज होती है, इसमें भी फाइव पेयर पाए जाते हैं। सिल्वर फिश जो होती है इसमें थ्री पेयर पाए जाते हैं। तो सिल्वर फिश जो होती है वो कीट है। स्पाइडर और माइट जो है ये कीट नहीं है, इंसेक्टा में नहीं आते हैं, ये एरेक्निडा में आते हैं। किसमें आएंगे? एरेक्निडा में आएंगे। स्पाइडर, माइट, स्कॉर्पियन और टिक्स ये आते हैं एरेक्निडा में। और क्रे जो हो, क्रैब फिश जो होता है, आपका जो क्रैब होता है, क्रे फिश होता है, और आपका जो, अ, जिसको हम लोग कह देते हैं ये झींगा मछली, क्रैब, केकड़ा और, अ, जो आपका झींगा मछली, प्रॉन जो होता है, ये सब आते हैं क्रस्टेशियंस में, क्रस्टेशियंस में। और मेरीपोडा में आते हैं सेंटीपीड्स और मिलीपीड्स। तो ये अलग-अलग क्लास है आर्थ्रोपोडा की, इसको हम लोग पढ़ेंगे जब अगली क्लास में पढ़ेंगे तो वहां पर डिटेल में आपको हम बताएंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसमें सिल्वर फिश जो है, जैसे मक्खी, मच्छर, कॉकरोच है ना, आपके सिल्वर फिश, आपका जो, अ, ग्रास होपर होता है, आपकी बटरफ्लाई हो गई, आपकी हनी बी हो गई, आप ये सब किस में आते हैं? सब इंसेक्ट में आते हैं। इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, locomotion in star fish is with the help of. Star fish यानी कि जो आपके, अ, इकाइनोडर्मेटा के जो एनिमल होते हैं, इकाइनोडर्मेटा में जो लोकोमोशन होता है उसके लिए कौन इसको फैसिलिटेट करता है, यानी कि हेल्प करता है। स्टार फिश में, इकाइनोडर्मेटा में लोकोमोशन के लिए कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है? Spines, feet, water vascular system या टेंटिकल्स? जल्दी से आंसर दीजिएगा। Spines, feet, water vascular system या टेंटिकल्स, कौन सा लोकोमोटरी ऑर्गन होता है जो स्टारफिश में या इकाइनोडर्मेटा के एनिमल में पाया जाता है? तो वाटर कैनाल सिस्टम, बहुत बढ़िया, वाटर कैनाल सिस्टम जो पाया जाएगा, आप जब डायग्राम बना बताएंगे आपको वहां पर वाटर कैनाल सिस्टम पाया जाता है और ये क्या करता है, पानी को बाहर और अंदर की तरफ ले जाने का कार्य करता है। तो वाटर वैस्कुलर सिस्टम जो होता है ये आपका स्टारफिश का क्या है, एक लोकोमोटरी ऑर्गन होता है जो उसको फैसिलिटेट करता है कि चलने के लिए। और आज का टेंटिकल्स को यहाँ पे तंबू लिख गया है, कोई बात नहीं, टेंटिकल समझिएगा इसको, है ना। Which of the following is only marine, exclusively marine की बात कर रहा है, कौन सा इसमें है जो केवल समुद्र में पाया जाता है, एक्सक्लूसिवली मेराइन, ध्यान रखिएगा। Which of the following is only marine, कौन सा इसमें ऐसा है जो केवल समुद्र में पाया जाता है? सीलेंट्रेटा, मोलस्का, पोरीफेरा और इकाइडर्मेटा। जल्दी से आंसर दीजिएगा। Which of the following is only marine, कौन सा इसमें ऐसा है जो केवल समुद्र में पाया जाता है? आपने पढ़ा होगा कि दो, जब आप बुक पढ़ते हैं या कोई हन-, दस का डी बताया गया है, आ, श्वेता जी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। देखिए, एक तो आपका होता है टीनोफोरा, टीनोफोरा जो होगा वो एक्सक्लूसिवली मराइन होता है, पहली चीज। और दूसरा आपका कौन सा होता है, इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्माटा। ये दोनों एनिमल केवल और केवल समुद्र में पाए जाते हैं। तो पूछा क्या गया है कि ओनली मेराइन कौन सा होता है, तो सिलेंट्रेटा फ्रेश वाटर में भी हो सकते हैं, मेराइन में हो सकते हैं। मोलस्का फ्रेश वाटर में, जमीन पर मेराइन में रह सकते हैं। पोरीफेरा जो होते हैं मोस्टली मेराइन होते हैं और कुछ फ्रेश वाटर में होते हैं, जैसे स्पॉन्जिला, जैसे स्पॉन्जिला। और इकाइनोडर्मेटा के जो एनिमल होते हैं वो एक्सक्लूसिवली मेराइन होते हैं, केवल और केवल पानी में पाए जाते हैं, और किसमें, समुद्री पानी में, तो फ्रेश वाटर में नहीं पाए जाएंगे। तो एक्सक्लूसिव मेराइन में दो याद रखने हैं, टीनोफोरा जिसमें कॉम्ब जेली जो आया था, जो बायोल्यूमिनेसेंस कर रहा, जो चमक रहा था, वो किसमें आएगा, टीनोफोरा में। और स्टार फिश वगैरह किसमें आ जाएंगे, इकाइनोडर्मेटा में। तो ये दोनों केवल और केवल समुद्र में पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर में नहीं पाए जाते हैं, जमीन पर नहीं पाए जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो आज का ये सेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं। फिर अगली क्लास में और बेहतरीन क्वेश्चंस आपके सामने लेकर के आएंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे और बहुत ही इफेक्टिव होंगे, जो आपको अपनी तैयारी में पूरा पूरा वो आपको एक मदद करेंगे कि आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।